You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। यहाँ हम एपिसोड नंबर थ्री स्टार्ट कर रहे हैं। एपिसोड में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो हमेशा की तरह हमारा कमेंट का टारगेट होता है फोर्टी और वन के लाइक का। अगर आप ये करवा देते हैं तो इसका नेक्स्ट एपिसोड मैं और भी जल्दी लाने का ट्राई करूँगा और मैं जल्दी लाता भी हूँ। अगर आप नहीं करवा पाते हैं तो मुझे लगता है कि आप जो है इस एनिमेशन के अंदर बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, तो फिर मैं इस एपिसोड को वहीं पर स्टॉप कर देता हूं। अब चलो ज़्यादा देर ना करते हुए इस एपिसोड को हम स्टार्ट करते हैं। एपिसोड का स्टार्टिंग जो होता है वो रात से होता है, जहां पर हम देखते हैं कि यहाँ पर नशा जो है वो चाय पी रहा होता है। चाय पी कर अपनी वाइफ की तारीफ करता है जो कि सुकासा होती है। सुकासा कहती है कि मुझे तो बहुत अच्छा लगा तुम्हारी ये बात सुनकर। तो यहाँ पर जो नशा है वो कहता है कि तुम सब कुछ अच्छा ही बनाती हो स्तुसा का। फिर हम देखते हैं कि एक मैसेज उसके फ़ोन पे आ जाता है नशा के, जो बहुत ही रात को आया होता है, जिस पे लिखा होता है I love you. इस मैसेज को जो है यहाँ पर सुकासा देख लेती है और वो कहती है कि ये क्या है डार्लिंग। यहाँ पे जो नशा है वो कहता रह जाता है कि मुझे लगता है कि किसी ने मिस्टेक से ये मैसेज मुझे भेज दिया है। बट यहाँ पे जो सुकासा होती है वो अपना गुस्सा शांति नहीं कर रही होती है, बल्कि वो तो अपना मुंह बना लेती है। नशा बेचारा जो है यहाँ समझाता रह जाता है बट वो समझती नहीं है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पर जो नशा है अपने स्कूल के अंदर आ जाता है पढ़ाने के लिए, और वो सोच रहा होता है कि पता नहीं मैं किस वर्ल्ड में पहुँच गया हूँ, बहुत अजीब अजीब चीजें हो रही है, मुझे पता नहीं किसने मैसेज भेजा होगा। तभी हम देखते हैं कि पीछे से आवाज आती है एक लड़की की। इस लड़की का नाम जो है सिरो गेन सान होता है, जिसको हम सिरो कह के बुलाएंगे। हम देखते हैं कि यहाँ पर वो पीछे मुड़कर देखता है, वो कहता है कि तुम हो। वो लड़की उसे बाहर ले आती है और कहती है कि मैंने जो है मिस्टेक से आपको मैसेज भेज दिया था और मुझे पता है कि आप जो है उस मैसेज को पढ़कर ऐसा वैसा नहीं समझेंगे और आपने जो है स्कूल के अंदर जो है किसी को बताया भी नहीं होगा। सच मानिए तो मेरी कोई फीलिंग नहीं है आपके प्रति इस तरह की। नशा कहता है हाँ मुझे पता है, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं जो हूँ एक शादीशुदा मैरिड हूँ और मुझे को कोई भी लड़की जो है यहाँ पर पसंद नहीं कर सकती है, क्योंकि मैंने पहले से ही शादी कर रखी है। यहाँ पर वो कहती है कि ठीक है, बट आपको जो है ये सब चीज़ें किसी और को नहीं बतानी है। तो वो कहता है कि बिल्कुल भी मैंने किसी को नहीं बताया है इसके बारे में, क्योंकि अगर मैं बता देता तो सभी लोग स्कूल के अंदर तुम्हारा और मेरा मजाक उड़ाने लग जाते और मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी भी लड़की का मजाक उड़े। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो सीरो होती है वो कहती है कि चलो मैं आपकी बात को समझ गई हूँ, फिर हम देखते हैं कि नशा जो है वो कहता है चलो फिर मुझे यहाँ से चलना चाहिए। तभी सीरो जो होती है वो उसे रोकती है। यहाँ जो सीरो होती है अपने टीचर नशा को कुछ बताना चाहती है। वो कहती है कि मैं जो हूँ जो किया है मैंने उसके लिए बिल्कुल मैं माफ़ी चाहती हूँ, बट मुझे जो है आपसे एक एडवाइस चाहिए जो कि एक रोमांटिक एडवाइस होगी। यहाँ पर जो नशा होता है वो अपने मन में सोचता है मैं तो यहाँ प्रोग्रामिंग सिखाने आया था। यहाँ पर जो सीरो की दूसरी फ्रेंड होती है जिसका नाम जो होता है कुरनाई होता है, उसका बॉयफ्रेंड जो है बिल्कुल रूम के अंदर बंद हो चुका है। तो ये सारी बातें यहाँ पर स्टोरी की तरह बता रही होती है नशा को। वो कहती है कि हम दोनों जो है उसके घर पे गए उसे निकालने के लिए, तभी हमने देखा एक लड़का यहाँ पर आ गया और जो मेरी फ्रेंड का बॉयफ्रेंड था वो अंदर गेम खेल रहा था। वो लड़का भी उसी से मिलने के लिए आया हुआ था। हमने देखा कि उसने जो है उसको बहुत मारा था और मारने के बाद वो पूछ रहा था कि तुमने जो है मेरे बहुत सारे कॉल्स का जवाब नहीं दिया, तुम्हें पिटना ही चाहिए। उसके बाद वो दोनों ठीक हो गए। और मेरी दोस्त का बॉयफ्रेंड तो क्लास लेने के लिए दोबारा से आने लग गया, बट मुझे जो है उस लड़के से प्यार हो गया जिसका नाम झींगा होता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर नशा जो होता है वो थोड़ा सोच में पड़ जाता है, क्योंकि जो गिंगा होता है वो उसको तो पहले से ही वो जानता है, पर वो यहाँ पर बताता नहीं है। यहाँ पर जो सीरो होती है अपने दिल के अंदर जो भी फीलिंग्स होती है सभी फीलिंग्स जो है उसे बता देती है। वो कहती है कि मैं उसे लाइक करती हूँ, बट मैं जो हूँ उसे बोल नहीं पाती हूँ, इसीलिए मुझे जो है आपकी एडवाइस चाहिए कि मुझे अब क्या करना चाहिए। और मैं तो बस उसे दूर से देखती रहती हूँ कि वो जो है फ़ोन चलाता रहता है और मैं भी चलाने के बहाने उसके आसपास घूमती रहती हूँ और मैं उसे मैसेज करना चाहती थी, बट मैंने जो है गलती से आपको ही मैसेज कर दिया, इसीलिए मुझे माफ़ कर देना। बट मैं जो हूँ उस लड़के को लाइक करती हूँ और मैं जो हूँ कैसे बताऊँ मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मुझे जो है अपनी फीलिंग्स को, सभी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है। तो आप जो है मेरी फीलिंग्स को समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पर जो नशा होता है वो कहता है कि हाँ बिल्कुल मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझ पाता हूँ क्योंकि मैं शादीशुदा बंदा हूँ। सीरो कहती है कि अगर आप समझ पाते हैं तो प्लीज़ बताइए मुझे। फिर वो जो है बताता नहीं, बट नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रात को जब वो खाना खा रहा होता है अपनी वाइफ सुकासा को बोलता है कि मुझे जो है रोमांटिक एडवाइस देनी है अपने एक स्कूल के स्टूडेंट को, तो तुम बता सकती हो कि हमें जो है कैसे देनी चाहिए उसे एडवाइस। नशा जो होता है सीरो की सभी फीलिंग्स को वहाँ पर बता देता है अपनी वाइफ को, और वो जो है वो कहता है कि अगर कोई बंदा किसी बंदी को लाइक करता है तो वो सीधे बोल के नहीं देता कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करता है। यहाँ पर उसकी वाइफ सोचती है कि ये जो है नशा उसने मेरे को है ना डायरेक्ट बोल दिया था, इसलिए सोचता है कि सभी लोग डायरेक्ट बोल सकते हैं। वो कहती है कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, सब जो बंदे होते हैं इतने हार्ड नहीं होते बोलने में, वो थोड़े बहुत शर्माते हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते, इसीलिए अगर तुम्हें बोलना है किसी को I like you तो तुम्हें जो है एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ उसे बोलना पड़ेगा और अपनी फीलिंग्स को समझाना पड़ेगा। बट ये जो तुम्हारी प्लानिंग है वो बिल्कुल भी फेल नहीं होनी चाहिए, इसके अंदर तुम्हें किसी भी हालत में इस प्लानिंग के अंदर तुम्हें जीतना ही पड़ेगा।
फिर वो कहती है कि सबसे पहले तो तुम्हें पता होना चाहिए कि जो तुम्हारा पार्टनर है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन के बारे में और जो इतने भी उसके वीक पॉइंट हो उसको भी पता होना चाहिए। सबसे पहले तुम्हें जो है उसके वीक पॉइंट को टारगेट करना है और फिर जो है अपने प्यार का इजहार कर देना है। नशा कहता है कि अच्छा इसका मतलब जो है हमें जो है एक तरह का जासूस का काम करना पड़ेगा। तो वो कहता है कि हाँ प्यार में तो ऐसा करना पड़ता है, ट्रू लव ऐसा ही होता है। तो यहाँ पर नशा कहता है कि इसका मतलब हमें डबल स्टैंडर्ड वाला काम करना पड़ेगा। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो लोग दोनों सो जाते हैं और नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि यहाँ पर हम देखते हैं कि सुबह सुबह यहाँ पर आया आई होती है जो बताती है कि मेरे जो है टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर जो हैं पूरे हो चुके हैं। यहाँ जो है जो हमारी सुकासा होती है वो कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ तुम्हारे लिए। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर जो गिंगा होता है वो आ जाता है। उसके आने के बाद वो कहता है कि मुझे थोड़ी बहुत जो है तुमसे बातें करनी है। तो वो दोनों कहते हैं कि तुम यहाँ पर क्या आ गए, एकदम से अजीब तरह से दिख रहे हो। वो कहता है गुड आफ्टरनून तुम दोनों को, तुम दोनों मेरी बड़ी बहनें हो। वो यहाँ पर सभी को बताता है कि मुझे लगता है कि मुझे कोई ना कोई जो है वो पीछा कर रहा है और मेरी जासूसी कर रहा है, बट मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि वो जो है कौन मेरे को देख रहा है। तो मुझे जो है तुम दोनों की हेल्प चाहिए, मेरी हेल्प करो उसे ढूंढने में। तो यहाँ पर जो हमारी आया होती है वो कहती है कि क्या बकवास कर रहे हो, तुम्हारे ऊपर कौन नज़र रख सकता है। गिंगा कहता है कि अरे सच में कोई ना कोई मेरे ऊपर नज़र रख रहा है, उसके अजीब से बाल हैं। यहाँ पर आया और गुस्सा हो जाती है, वो कहती है कि तुम यहाँ पागल बनाने के लिए आए हो, मुझे नहीं लगता है कि तुम्हें जो है कोई जो बंदा है जासूस बन के तुम्हें देख रहा होगा, मुझे तो बिल्कुल भी यकीन नहीं है। तो यहाँ पर जो गिंगा है वो सच में बताता है कि कल मैं जो है स्ट्रीट पे चल रहा था तो वहाँ पे मैंने देखा कि कोई मुझे वॉच कर रहा है दूर से। हो सकता है कि वो जो हो किसी स्कोप के कारण मुझे जो है बहुत दूर से देख पा रहा हो। यहाँ पर जो सुकासा होती है वो कहती है कि मैं तुम्हारा पॉइंट क्लियर कर देती हूँ, मुझे लगता है कि कोई स्कूल गर्ल जो है वो तुम्हें दूर से देख रही है और वो सारी तुम्हारे से इंफॉर्मेशन निकाल रही है क्योंकि वो तुम्हारे ऊपर क्रश करती है। और स्कूल जो गर्ल जो होती है वो बहुत अच्छी जासूस होती है, इसीलिए मुझे लगता है कि अगर तुम उस स्कूल गर्ल को पकड़ लो तो उसको उसकी गलती की वजह से तुम जो है उसे कभी माफ़ मत करना, बेशक वो स्कूल गर्ल क्यों ना हो। वह यहाँ स्कूल गर्ल के बारे में इतना बड़ा लेक्चर इसलिए देती है क्योंकि वो जो है रात को बात करके आई होती है अपने हस्बैंड से। फिर हम देखते हैं कि आया कहती है कि अच्छा तुम्हें ये लगता है तो तुम जो हो मेरे साथ चल सकते हो, मुझे तो बिल्कुल भी तुम्हारे ऊपर यकीन नहीं है। तो यहाँ पर हमारा गिंगा कहता है कि अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो तुम मेरे साथ चल सकती हो, तुम्हें एकदम पता चल जाएगा कि मैं जो हूँ बहुत सही बोल रहा हूँ और मैं जो हूँ इसका प्रूफ दे सकता हूँ। यहाँ पे सुकासा सोचती है कि बड़ा ही अजीब बिहेव कर रहे हैं दोनों। आया जो है फाइनली डिसाइड हो जाता है कि ये दोनों जो है बाहर जाके चेक करेंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहाँ पर जो नशा है अपनी स्टूडेंट जो है सीरो के पास आ जाता है। वो कहता है कि अगर तुम्हें उससे बात करनी है तो तुम्हें सीधी जाके बात करनी पड़ेगी, बट उससे पहले हम जो है उस बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करेंगे। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहाँ पर आया और गिंगा दोनों ही जा रहे होते हैं। आया कहती है कि तुम्हारे ऊपर तो कोई देख नहीं रहा, मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है।
यहाँ पर जो गिंगा होता है वो कहता है अभी थोड़ा रुको तो सही है, पता चल जाएगा। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर आया देख के बहुत ज़्यादा चौंक जाती है, क्योंकि वो यहाँ पर आइसक्रीम का ठेला देख लेती है जिसे उसे आइसक्रीम खाना होता है। <laughs> आइसक्रीम के ठेले को देखकर वो इतना तेज चिल्लाती है कि यहाँ पर गिंगा जो है वही घबरा जाता है। फिर वो कहता है कि चलो मैं तुम्हें जो हूँ वहाँ पर जाकर एक आइसक्रीम दिला देता हूँ। फिर हम देखते हैं कि वो दोनों जो है वहाँ आइसक्रीम के पास चले जाते हैं और वहाँ से आइसक्रीम लेने ले जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहाँ पर नशा और सीरो दोनों ही जा रहे होते हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए। सीरो जो है यहाँ पर नशा को कहती है कि मैं पहले ही आपको क्लियर कर देती हूँ, अगर हम दोनों को कोई ऐसा चलता हुआ देखेगा तो कुछ गलती समझेगा। तो यहाँ पर नशा कहता है कि अरे तुम्हें इस सब के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है कि कौन क्या सोच सकता है, वैसे भी मैं शादीशुदा हूँ। तभी सीरो का ध्यान जाता है, वो देखती है कि यहाँ पर जो वो लड़का है वो किसी लड़की के साथ जो है घूम रहा है। अब यहाँ पर उसे देखकर वो बहुत ज़्यादा चौंक जाती है और वो जो है अपना रोना जैसा मुंह बनाकर रोने लग जाती है और यहाँ से उसका बिल्कुल दिल ही टूट जाता है और वो यहाँ से भागने लग जाती है। यहाँ नशा उसे रोकने की कोशिश करता है बट वो भागती ही रहती है। फिर वो जाकर यहाँ रुकती है तो वो बताता है नशा उसके बारे में उस लड़के के। वो कहता है कि मैं जो हूँ उन दोनों को जानता हूँ क्योंकि वो लड़का एक मेरा फ्रेंड है और वो जो लड़की है वो भी मेरी एक फ्रेंड ही है। तुम्हें जो है चिंता करने की क्यों जो ही ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं उन दोनों को जानता हूँ तो वो दोनों जो है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं है। यहाँ जो सिरो होती है वो उसे बहुत ही अच्छा लगता है ये सारी बातें सुनकर। वो कहती है कि अच्छा ऐसी बात है क्या, वो लोग डेट नहीं कर रहे हैं? तो वो कहता है कि नहीं। फिर वो कहती है कि मुझे तो बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला ये सब सुनकर। अब यहाँ पे जो नशा होता है वो कहता है कि तुम जाओ और उसे बता दो कि तुम जो हो क्या फील करती हो। ये वो जो है बहुत ज़्यादा शर्मा रही होती है। वो कहती है इतनी जल्दी कैसे बता दूँ। यहाँ पे जो नशा होता है वो कहता है कि हर चीज़ का एक ना टाइम ना टाइम का लिमिट होता है, तुम्हें जो है ज़्यादा टाइम नहीं मिल सकता है किसी बात को सोचने के लिए। अगर तुम नहीं बोलोगी तो हो सकता है कोई और लड़की उसे बोल दे, क्योंकि जो तुम देख रही हो आसमान में जो तारे हैं उनकी भी बहुत ज़्यादा ही लिमिट नहीं है, थोड़ी ही लिमिट है। नशा जो होता है थोड़ा बहुत मोटिवेट कर देता है उसे। फिर वो जो है थोड़ा खुश हो जाती है और मोटिवेट भी। वो कहती है वैसे मैं उसको जाके बोलूँ कहाँ पर? नशा कहता है कि ये तुम्हारा अच्छा क्वेश्चन है, तुम जो हो किसी डार्क प्लेस पे जाके बोल सकती हो जहाँ प्राइवेसी हो। दूसरी तरफ यहाँ पर आया कहती है कि तुम्हें तो कोई भी पीछा नहीं कर रहा है। फिर यहाँ पर गिंगा कहता है ऐसी बात है तो मुझे जो है एक ट्रैप का यूज़ करना पड़ेगा, मुझे किसी डार्क प्लेस पर जाकर उसका वेट करना पड़ेगा, वो वहीं आएगा। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो जो है एक डार्क प्लेस को चूज़ कर लेता है और वहाँ पर जाने लग जाता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर उसे जाता हुआ देखकर जो सीरो है वो देख लेती है। वो कहती है नशा को कि वो जो जगह है वो मुझे लगता है कि सही होगी। तो यहाँ पर नशा कहता है कि हाँ मुझे भी सही लग रहा है। फिर हम देखते हैं कि वो जो है भागते हुए उसी के पास चली जाती है अपने दिल की फीलिंग्स को बताने के लिए। हम देखते हैं कि यहाँ पर वो आकर कहती है एक्सक्यूज़ मी। फिर हम देखते हैं कि गिंगा पीछे मुड़कर देखता है और उसे देखता है कि उसके पीछे एक लड़का खड़ा हुआ है। वो सीधा जो है उसके पंच मुंह पर पंच मार देता है जिससे कि वो जो है नीचे गिर जाता है। वो कहता है कि तुमने मुझे ढूंढा कैसे?
तो वो जो गिंगा है वो कहता है कि मैंने तुम्हें पहले ही नोटिस कर लिया था कि तुम मेरा पीछा कर रहे हो। यहाँ पे जो सिरो होती है उसे गिंगा कहता है कि मुझे माफ़ कर देना, आपको कुछ तकलीफ़ हुई है तो आप जो है चुपचाप बहुत ही ध्यान से अपने घर पर जा सकती हैं, अब सब कुछ क्लियर है। हम देखते हैं कि वो जाने लग जाता है, तभी सिरो कहती है कि प्लीज़ आप रुक जाइए, मुझे आपसे कुछ कहना है। और वो बड़ी तेज़ से कहती है आई लाइक you. फिर हम देखते हैं कि गिंगा कहता है कि थैंक यू. गिंगा के फेस पर हमें किसी तरह का कोई रिएक्शन देखने को नहीं मिलता है। वो जो है चुपचाप यहाँ से जाने लग जाता है। हम देखते हैं कि सिरो जी यहाँ पर जो है पूरी तरह से ब्लैंक हो जाती है, उसे भी समझ में नहीं आता कि यहाँ पर क्या चल रहा है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारा नशा होता है वो देख रहा होता है। वो कहता है किसी किसी आदमी के लिए प्यार करना तो काफ़ी ही हार्ड है। वो घर पे आ जाता है, काफ़ी भी रहा होता है अपने वाइफ के साथ। और फिर हम देखते हैं कि सुबह जो है वो स्कूल की तरफ निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारी सुकासा है वो नशा के बारे में कुछ सोच रही होती है। वो कहती है कि जब मेरा हस्बैंड जो है वो जाता है स्कूल के अंदर तो बहुत सारी लड़कियाँ वहाँ पर मिलती हैं। इस बात से सुकासा जो होती है थोड़ा सा जल जाती है। फिर वो जो है अंदर चली जाती है। वो कहती है कि मेरा हस्बैंड जो है वो कभी मुझे चीट नहीं कर सकता है, बट स्कूल जो गर्ल्स हैं वो अगर फिसल गई तो क्या होगा। फिर हम देखते हैं कि वो बहुत ही टेंशन में आ जाती है और सोचने लग जाती है। उसको बहुत ही अनकंफर्टेबल फील हो रहा होता है क्योंकि स्कूल गर्ल जो होती है वो बहुत ज़्यादा ही क्यूट होती है। अब इस बात को सोच सोच कर वो जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो रही होती है। उसके दिमाग में तो ऐसे चलने लग जाता है कि वो जो है पूरा वोटिंग सिस्टम वाला सीन हो जाता है, जहाँ पर कुछ जो लड़कियाँ हैं कुछ सुकासा कहती हैं कि वो जो है उस ऐसा कर, कर सकता है और कुछ कहती हैं कि वो जो है चीट नहीं कर सकता है। अब यही सारी बातें जो है उसके दिमाग में चल रही होती हैं। बट यहाँ पर फाइनली वो डिसाइड करती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरे दिमाग का बस जो है ये ख्याल है। बट अभी भी वो जो है बहुत ही ज़्यादा लोनली फील कर रही है क्योंकि वो बहुत ही अकेली है यहाँ पर। फिर हम देखते हैं कि नेक्स्ट सीन में जो हमारा नशा होता है वो स्कूल के अंदर होता है, जहाँ पर एक स्टूडेंट उसे कहती है कि आपकी वाइफ जो है वो बहुत ही अकेला फील कर रही होगी घर पर। ये लड़की जो होती है काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होती है। वो कहती है कि वो जो है हो सकता है कि बहुत ज़्यादा जलन भी फील कर रही होगी क्योंकि यहाँ बहुत सारी लड़कियाँ हैं, तो मुझे लगता है कि आपको अपने वाइफ से बात करते रहना चाहिए। यहाँ पर जो नशा है वो सोचता है सुकासा के बारे में, क्या वो जल रही होगी। फिर हम देखते हैं कि वो कहता है कि नहीं, वो जल नहीं सकती है, वो बहुत ज़्यादा ही क्यूट है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारी सुकासा होती है वो चुपके से देख रही होती है स्कूल के अंदर। शाम हो चुकी है, तभी यहाँ पर जो हमारा नशा है वो उसे देख लेता है। उसे देख कर वो चौंक जाती है और यहाँ से भागने लग जाती है। फिर यहाँ पर जो नशा है उसके आगे से आ जाता है, कहता है तुम यहाँ पर क्या करने आई थी सुकासा। अब सुकासा को कैसे बताए कि उसे बहुत ज़्यादा जलन हो रही थी। वो बहुत ज़्यादा चौंक जाती है और एक झूठी कहानी बता देती है कि मैं जो हूँ एक डॉग का पीछा करते करते यहाँ पर तुम्हारे स्कूल के अंदर आ गई थी। तो वो कहता है कि अच्छा, मुझे लगा कि तुम जो हो बहुत ही अकेला फील कर रही हो इसीलिए यहाँ पर आई हो।
यहाँ पर सुकासा कहती है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर यहाँ जो नशा होता है वो कहता है कि अच्छा तुम ऐसा फील नहीं कर रही थी लोनली, बट मैं तो बहुत ही ज़्यादा अकेलापन फील कर रहा था और मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मिस कर रहा था। फिर हम देखते हैं कि वो उसे हग कर लेता है और उसे हग करता हुआ देखकर बहुत सारी स्टूडेंट देख लेती हैं। अब ये देखती हैं तो वहाँ से निकल जाती है सुकासा। वो अकेले यहाँ से जा रही होती है। तभी हम देखते हैं कि सामने से उसके एक लड़की आ रही होती है, बट उसका ध्यान उस पर नहीं होता है। थोड़ी देर बाद वो बिल्कुल उसके सामने से गुजरती है और वो लड़की जो है कहती है बड़ी ही धीमी आवाज़ में कि तुम्हारी जर्नी जो है वो फाइनली एंड होने वाली है। फिर हम देखते हैं कि सुकासा यहाँ पर उसकी बात को सुन लेती है और वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और यही हमारा एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।